नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rajendra tiwari और आप देख रहे हैं jyotishmantraa. जैसे ही दिसंबर का महीना समाप्त होने वाला होता है और जनवरी का महीना आने वाला होता है, हम सभी को ये लगता है या हम सभी लोग इस बात को जानने का उत्सुक होते हैं, जानने के लिए उत्सुक होते हैं कि हमारा आने वाला जो साल है, हमारा आने वाला जो वर्ष है, वो हमारे लिए कैसा रहेगा, खुशियाँ लेकर आएगा या कुछ परेशानियाँ लेकर आएगा। अगर खुशियाँ लेकर आने वाला है तो कौन कौन सी खुशियाँ या कब कब वो ऐसा समय होगा जब हमको कुछ अच्छी खबर मिलने वाली है, कौन सा ऐसा ख़राब समय होगा जिसको हमें अच्छे से उसको बिताना है। इन सभी चीज़ों की जानने की हमें हमारी लालसा होती है, हमारी इच्छा होती है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैं एक वीडियो की श्रृंखला आपके लिए लेकर आ रहा हूँ, जिसमें टोटल मैं 12 वीडियो आपको देने वाला हूँ। उस 12 वीडियो में आपको 12 राशियों के बारे में पूरा संपूर्ण हाल जो है, यानी साल भर आपका कैसा बीतेगा, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपका साल कैसा रहेगा तो आपको इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना चाहिए। और मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि ये 12 वीडियो की श्रृंखला है। इस वीडियो में यानी जो आज का वीडियो है इसमें मैं केवल एक ही राशि के बारे में बताऊंगा। आगे आने वाले मेरे जो वीडियो होंगे उसमें बाकी राशियों के बारे में आपको बताऊंगा। तो वीडियो की जो श्रृंखला चल रही है उसमें आज हम बात करने वाले हैं कुंभ राशि की, क्योंकि इसके पहले की जितनी भी राशियाँ हैं उनके मैं पर्टिकुलर अलग अलग राशि की वीडियो बना चुका हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सारे वीडियो की लिंक आपको मिल जाएगी, आप वहाँ से उन सारे वीडियो को देख सकते हैं, जिसकी भी जो राशि है उसका वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं।
कुंभ राशि वालों के लिए व्यापार क्षेत्र में से ये तो वर्ष तो कुंभ राशि वालों के लिए व्यापार के क्षेत्र में ये वर्ष व्यावसायिक क्षेत्र में आपको नए कार्यों की प्रेरणा मिलेगी और पिछले आरंभ किए गए कार्य फलित होंगे। जो आपने पिछले कुछ सालों से कुछ काम कर रखे हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। किसी प्रभावशाली व्यक्ति के माध्यम से आपको अपनी योजनाओं को आगे बढ़ाने तथा उन्हें शुभारंभ की स्थिति तक लाने में मदद भी मिल सकती है। यानी हो सकता है कि किसी पहुंच वाले इंसान से आपका मेल हो जाए और उसके थ्रू आप कोई नया काम शुरू कर दें। एजेंसी, कार्य, ट्रांसपोर्ट आदि में प्रगति का योग है। यदि आप फैक्ट्री, मशीनरी, उत्पादन प्रक्रिया से संबंध है तो फरवरी अप्रैल में मशीनरी की खराबी, कच्चे माल की उपलब्धता आदि का सामना करना पड़ सकता है। यानी कि आप कोई ऐसा काम करते हैं जो मशीनरी से संबंधित है, कच्चे माल से संबंधित है, तो उसमें वो चीज़ ना मिलने के कारण आपको प्रॉब्लम हो सकती है। संपत्ति की खरीद पर बड़ा व्यय भार आ सकता है, यानी कि अगर कोई आप संपत्ति खरीद रहे हैं तो उसमें बड़ा खर्च आपको करना पड़ सकता है। यदि आप नौकरी पेशा हैं तो इस वर्ष आपकी रुकी हुई पदोन्नति फलीभूत हो सकती है, यानी कि हो सकता है कि आपको इस साल प्रमोशन मिल जाए। यदि आप नौकरी पाने के लिए प्रयास में हैं, पिछले कुछ वर्षों से असफल हो रहे हैं, तो इस वर्ष आपको सफलता मिलने के पूरे पूरे चांस है।
घर गृहस्थी यदि एक स्थान से अधिक में बटी है तो वर्ष प्रारंभिक सुख, पारिवारिक सुख मिलने के संकेत है। यानी कि अगर आप अलग अलग जगह काम करते हैं, आप कहीं काम करते हैं, आपके घर वाले कहीं और काम करते हैं, तो इस वर्ष हो सकता है कि वो एक साथ आ जाए। मई से जुलाई के मध्य संबंधित जन के स्वास्थ्य को लेकर परेशानी हो सकती है। संतान पक्ष की शादी, विवाह एवं पदोन्नति के सुप्रसंग इस वर्ष आपको मिल सकते हैं। दवा केमिकल क्षेत्र में सफलता के योग है। यदि आप राजनीतिज्ञ हैं तो आपकी पार्टी द्वारा नई नई जिम्मेदारियां आपको मिल सकती हैं, जिससे आपकी सामाजिक एवं राजनीतिक क्षेत्र में प्रतिष्ठा बढ़ेगी। एलर्जी जन्य समस्याएं कष्ट दे सकती है ना, आपको अपने स्वास्थ्य का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलने के इस साल अच्छे संकेत हैं। इस बार आपको चाहिए कि शनिवार का व्रत करें और हनुमान जी की आराधना करें, तो ये सब चीज़ें आपके लिए सुलभ होगी। तो कैसा लगा आपको वीडियो और उसमें दी गई जानकारी? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।